नमस्कार दोस्तों, आप सबको पता होगा S 400 के बारे में, जिसको लेकर भारत और रशिया के बीच में डील हुई है और ये जो सप्लाई है वो रशिया इसी साल के एंड से स्टार्ट कर देगा, इस वर्ष के एंड से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि चाइना ने भी यहां पर S-400 परचेज किया हुआ है रशिया से। उनका थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्म है, हम उसमें नहीं जाएंगे, लेकिन इसी प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। ये जो S-400 है अभी के लिए चाइना के पास दो स्क्वाड्रन बताए जा रहे हैं। वैसे तो चाइना और परचेज करने वाला था, लेकिन रशिया ने कुछ ब्लॉक कर दिया इसको, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन अभी जो दो स्क्वाड्रन है उसको पूरी तरह से चाइना ने LAC पर डिप्लॉय कर दिया है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जो कि हमारी पूरी बाउंड्री मिलती है, वहां पर इसको डिप्लॉय कर दिया है। तो यहां पर कंसर्न हो गया है कि भारत को अपनी स्ट्रैटेजी में क्या करना चाहिए। आपको इस तरह के कई आर्टिकल्स मिल जाएंगे। Chinese S four hundred system across LAC forces India to rethink air defence. और यहां पर कुछ जो बिपिन रावत जी हैं हमारे, उनका कुछ बयान आया है, इसको कॉन्टेक्स्ट में लेते हुए हम पूरे मुद्दे को समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि हम इसके बारे में चर्चा क्यों कर रहे हैं, क्या हुआ है एग्जैक्टली। देखिए, chief of defence staff general Bipin Rawat ji का ट्यूसडे को कुछ बयान आया एयर डिफेंस को लेकर। उनका यह कहना था कि जो एयर डिफेंस है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया है। देखिए, पहले जब हम बात करते थे एयर स्पेस की, तो यूजुअली हमारे मन में क्या आता था, जो फाइटर हेलीकॉप्टर्स हो गए, एयरक्राफ्ट हो गए, इस तरह की चीजें यूजुअली हमें समझ में आती थी। लेकिन आज के डेट में टेक्नोलॉजी बहुत चेंज हो गई है, बहुत से अलग-अलग इक्विपमेंट के इस्तेमाल किए जाने लगे हैं। और इसी की वजह से उनका कहना था कि यहां पर जो एयर डिफेंस सिस्टम है, जो पूरा चीजें हैं वो कॉम्प्लेक्स हो गया है और इसकी वजह से भारत जो है वो air defence theatre command setup करेगा इस वर्ष के एंड में। ये आप न्यूज देख सकते हो, चार अलग थिएटर कमांड्स जो हैं वो आपके रेस किए जाएंगे इस, इस वर्ष के एंड तक, ऐसा अभी के लिए बताया गया है। देखिए, ये थिएटर कमांड क्या होते हैं, स्पेशलाइज होते हैं अपने अलग-अलग फील्ड में। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो चार कमांड कौन-कौन से हैं, एयर डिफेंस कमांड, मैरीटाइम जो सी वगैरह से रिलेटेड होगा, जो ईस्टर्न वाला पूरा साइड है इंटीग्रेटेड ईस्टर्न थिएटर कमांड, उसके बाद वेस्टर्न साइड के लिए अलग से कमांड। तो इस तरह के चार कमांड अलग से बनाए जाएंगे इस वर्ष के एंड में, जो कि इसके ऊपर टोटल फोकस करेंगे। और इसी की वजह से अचानक से ये जो पूरा मुद्दा है एयर डिफेंस को लेकर वो सामने आ गया। तो यहां पर उनका इंडिकेशन क्या था, बेसिकली अगर आप रिसेंट न्यूज में देखोगे तो जो चाइनीज आर्मी है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी और भारत, अ, अ, की सेना के बीच में ऑलरेडी स्टैंड ऑफ तो हमें देखने को मिल ही रहा है, लेकिन यहां पर चाइनीज आर्मी ने दो जगह LAC पर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर दो जगह उन्होंने ये दोनों जो स्क्वाड्रन है S four hundred, S four hundred air defence system है। बहुत ही सिंपल है कि अगर कोई अटैक करना चाह रहा है फाइटर एयरक्राफ्ट वगैरह किसी के माध्यम से, तो ये एक्टिव हो जाएगा और उसको डिस्ट्रॉय कर देगा। यही एयर डिफेंस सिस्टम है, मतलब कि आपके धरती पर अटैक ना हो इसके लिए आपके पास पहले से ही जो रडार वगैरह पूरा सिस्टम वाला डिफेंस सिस्टम होता है वो मौजूद हो। तो यहां पर चाइना ने क्या किया है, वो सभी को एक तरह से LAC पर डिप्लॉय कर दिया है। यहां पर मैं आपको बताता हूं जो दो स्क्वाड्रन है, एक आपको मिलेगा शिनजियांग में, ये आप पूरा मैप देख सकते हो, और भारत की जो बाउंड्री है, एक तो आप देख रहे हो तिब्बत हो गया, चाइना हो गया। तो यहां पर चाइना के अंदर ये, ये जो आपका ऊपर वाला है ना, ये शिनजियांग प्रोविंस आपने सुना होगा, तो जो शिंजियांग प्रोविंस जो वीगुर वाला से पूरा रिलेटेड है, यहां पर एक एयरबेस है जिसका नाम है होतान एयरबेस। तो होतान एयरबेस में एक स्क्वाड्रन डिप्लॉय किया गया है चाइना के द्वारा। और दूसरा यहां पर तिब्बत वाले रीजन में एक प्रोविंस है, इसका नाम है आपका निंगची एयरबेस, ठीक है। निंगची एक जगह है, यहां पर स्टेट है, और वहीं पर जो है एक ये वाला जो स्क्वाड्रन है उसको डिप्लॉय किया गया है। तो दोनों तरफ से, एक तरफ अरुणाचल प्रदेश की तरफ और दूसरा आपका जम्मू कश्मीर और जो लद्दाख वाला पूरा एरिया है उधर की तरफ करने की बात कही जा रही है। और इसकी वजह से भारत के अंदर जो एक्सपर्ट्स हैं, नेशनल सिक्योरिटी प्लानर्स हैं, उनको वापस से रीथिंक करना पड़ रहा है पूरे एयर डिफेंस को लेकर, काउंटर मेजर क्या करे, भारत को क्या करना चाहिए इन सारी चीजों को लेकर। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि चाइना ने रशिया से कुछ परचेज किया है, ये s-400 वगैरह डिलीवरी सिस्टम है, लेकिन पिछले साल की आप न्यूज देख सकते हो, ये थर्ड ऑफ फरवरी की है। सेकेंड वाला जो स्क्वाड्रन था वो चाइना को मिल गया, लेकिन वापस से आप न्यूज देखोगे पिछले साल का ही करीब चार पांच महीने के बाद जुलाई में खबर आई थी कि यहां पर जो चाइना को और स्क्वाड्रन्स मिलने थे s-400 के, उसको यहां पर रशिया ने सस्पेंड कर दिया, कैंसिल कर दिया है, क्योंकि यहां पर कुछ आरोप लगा रहा था, लगाया जा रहा था कि चाइना जो है वो रशिया के कुछ लोगों के साथ मिलकर जो करप्शन वगैरह होता है उसको दे वगैरह का, घूस वगैरह दे के जो भी है वो टेक्नोलॉजी लेने की कोशिश कर रहा था। और चाइना अक्सर यही करता है, चाइना का यही है कि बाहर से कुछ ना कुछ टेक्नोलॉजी वगैरह लिया जाए और खुद से उसको बनाने की कोशिश की जाए। तो यहां पर यही हो रहा था, जिसकी वजह से रशिया ने इसको कैंसिल कर दिया था। अभी तक ऐसा कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं आया, लेकिन ये अब तक खबर थी। तो यहां पर क्वेश्चन आता है कि भारत को कब मिलेगा। चाइना ने तो दो डिप्लॉय कर लिए, भारत को ऐसा बताया जा रहा है कि जो पांच स्क्वाड्रन्स हैं उसकी डिलीवरी इसी साल दिसंबर 2021 से मिलना स्टार्ट हो जाएगी। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है, ये जो S-400 defence system है ये क्या करेगा, जहां पर भी हम डिप्लॉय करेंगे 400 किलोमीटर से अगर कोई भी एयरक्राफ्ट, मिसाइल कुछ भी लॉन्च हो रहा है, अगर सपोज मैं कहता हूं यहां पर हमारा s-400 है और 400 के रेडियस में यहां पर कोई भी चीज अगर हम पर अटैक करना चाह रहा है उस पर्टिकुलर रीजन में, तो उसको किल कर सकता है, उसको डिस्ट्रॉय कर देगा। 400 किलोमीटर तक की इसकी रेंज है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाता है s-400 के लिए, बहुत ही अच्छा जो डिफेंस सिस्टम है वो प्रोवाइड करता है। और इसी की वजह से अब आप खुद सोच के देखो, अब चाइना ने भी s-400 कर दिया है, तो जाहिर सी बात है अगर हमारे एयरक्राफ्ट भी कल के डेट में अगर वॉर सिचुएशन आती है, कुछ भी होता है, अगर अटैक करना चाहते हैं तो s-400 उनका क्या करेगा, हमारे एयरक्राफ्ट को डिस्ट्रॉय कर देगा। इसके लिए यहां पर आपको पता होना चाहिए जो रफाल जेट हमने लिया है अभी फ्रांस से, वो बहुत ज्यादा मददगार साबित कर सकता है। बेसिकली उसके अंदर क्या किया जा रहा है, जो एक मिसाइल सिस्टम है हैमर, हैमर क्या है, ये एयर टू ग्राउंड मिसाइल है और रफाल फाइटर जेट्स इसको लगाया गया। मैं आपको पिक्चर में भी दिखा सकता हूं, ये आप देख पाओगे ये रफाल जेट है और यहां पर इस तरह से इसको रिलीज किया जा रहा है। ये हैमर वाला, इसका फुल फॉर्म है highly agile modular munition एक्सटेंडेड रेंज। ये बेसिकली क्या करता है, इसके अंदर फीचर क्या है कि कल के डेट में अगर हमें कोई डिस्ट्रॉय भी करना है तो उनके s-400 को यहाँ पर ये चकमा दे सकता है। कहने का मतलब है कि ये माउंटेनियस रीजन में ये आराम से रहेगा जो राफेल है, और अगर डिस्ट्रॉय करना है उनके s-400 को, अचानक से ऊपर जाएगा और ये, ये मिसाइल लॉन्च कर देगा। और ये मिसाइल क्या है, 90 डिग्री के एंगल पे इसको डिस्ट्रॉय कर सकता है s-400 को। और इसके अंदर कई सारे सिस्टम लगे हैं, जो गाइडेंस सिस्टम होता है ना, जीपीएस हो गया, और भी कई सारे जो नेविगेशन सिस्टम है वगैरह हैं, वो अपने आप एडजस्ट कर लेगा और काफी अच्छा काम कर सकता है। और यही वजह है कि जिसकी वजह से भारत, भारतीय सेना जो है वो कोशिश कर रही थी कि जो राफेल है उसमें ये वाला जो सिस्टम है हैमर वाला, उसको लगा दिया जाए, ये हमारे लिए काफी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। और इसको, इसका जो टेस्ट वगैरह है ऑलरेडी किया जा चुका है। इनफैक्ट फ्रांस ने तो हमें ऑफर किया है कि इसका ज्वाइंट डेवलपमेंट और प्रोडक्शन किया जा सकता है, ठीक है, दोनों मिलकर भारत, भारत के अंदर जो कंपनी है और फ्रांस के अंदर ये हैमर मिसाइल का, अ, प्रोडक्शन किया जा सकता है। अब यहां पर क्वेश्चन है कि डायलेमा क्या है, मतलब इंडियन एयरफोर्स के पास प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम यही है कि अब हम सिर्फ पाकिस्तान को नहीं देख रहे हैं, पाकिस्तान के साथ एक अलग, अ, अ, पूरा मामला था, उसको अगर हम देखते तो ऐसा कोई बहुत ज़्यादा हमें और अपग्रेड करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन मामला पूरी तरह से चेंज हो गया है पिछले, स्पेशली पिछले एक साल में। अब हमें टू फ्रंट सिनेरियो को देखना है। तो यहां पर क्या है कि जो टेक्नोलॉजी एडवांस्ड हमारा नेबर है चाइना, काफी अच्छी टेक्नोलॉजी वगैरह ऑब्वियस सी बात है उसके पास भी होगी, तो क्या भारत को यहां पर ज्यादा एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल करना चाहिए, एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर में इन्वेस्ट करना चाहिए, या फिर जो स्टैंड अलोन सिस्टम्स होते हैं जो फ्यूचरिस्टिक वॉर्स के तौर पर देखे जा रहे हैं, क्या हमें उसके अंदर निवेश करना चाहिए? ये एक सबसे बड़ा डायलेमा है क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड हैं। अब या तो आप किसी एक ही चीज में कर पाओगे, ऐसा तो है नहीं कि सब कुछ आपके पास अनलिमिटेड हो जाएगा, अदरवाइज काफी सारे जो डेवलपमेंट की चीजें हैं वो भारत में रुक सकती हैं। अभी के लिए आप देखोगे तो जो इंडियन एयरफोर्स है उसके पास 42 एयरक्राफ्ट स्क्वाड्रन ये मैंडेटेड है कि होना चाहिए, लेकिन जाहिर सी बात है अभी है नहीं। एक स्क्वाड्रन में 18 एयरक्राफ्ट होते हैं। प्रेजेंट अगर आप स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ देखोगे 30 के आसपास देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ 6 और की यहाँ पर हम कर सकते हैं, पोटेंशियल है 6 और स्क्वाड्रन ऐड कर सकते हैं 36 तक, और इसी के लिए राफेल वगैरह लाया जा रहा है। लेकिन आपको पता होगा मिग वगैरह काफी ओल्ड होते जा रहे हैं, उसको भी हटाना है। तेजस वगैरह के लिए यहाँ पर ऑलरेडी ऑर्डर्स दिए गए हैं, देखना होगा कितना हो पाता है। लेकिन भारत को इस समय क्या करना चाहिए, देखिए जो राफेल है वो एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज हो सकता है, क्योंकि जितना एक समय में जो मिग सॉर्टीज करता है, जो भी परफॉर्मेंस करता है, उसका दो गु-, दो गुना परफॉर्मेंस यहां पर अकेले राफेल कर सकता है। तो यहां पर हमारे पास राफेल हो गया, s-400 का सिस्टम भी हो जाएगा जो कि काफी बड़ा गेम चेंजर हो सकता है। यहां पर क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि क्या हमें 42 स्क्वाड्रन्स की जरूरत है, क्या हमें और एयरक्राफ्ट में निवेश करना चाहिए। यहां पर एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि भारत को कहीं ना कहीं जो यूएवी हो गया, अनआइडेंटिफाइड एरियल व्हीकल जो होते हैं, जो ड्रोन्स वगैरह होते हैं, रॉकेट्स हो गए, मिसाइल रेजिमेंट्स हो गए, उसके ऊपर और ज्यादा निवेश करने की आवश्यकता है। रादर देन यहां पर हम सिर्फ हेलीकॉप्टर्स और एयरक्राफ्ट में और 42 स्क्वाड्रन्स तक ले जाएं, इससे अच्छा है कि यहां पर जो एडवर्सरी है जैसे चाइना हो गया, उसके ट्रूप्स को हम कैसे गिरा सकते हैं, एयर डिफेंस को कैसे हम सरप्रेस कर सकते हैं उनके, वो हमें यहां पर कोशिश करने की आवश्यकता है। और इसीलिए आप देखोगे तो यहां पर जो इंडियन मिलिट्री है वो अप्रोच कर रही है सरकार को, ताकि जो यूएस से, इसराइल से, कई जगह से यहाँ पर जो प्रीडेटर ड्रोन ड्रोन हो गया, स्पेशली यूएस से यहाँ पर प्रीडेटर ड्रोन जो है उसकी मांग बढ़ गई है कि ये हमें प्रीडेटर ड्रोन लेना है और ये काफ़ी अच्छा काम कर सकता है। यूएस ने ऑफर किया है कि भारत की जो सेना है, पर्सनल है, उनको साइबर सिक्योरिटी के मामले में भी एक प्रकार से ट्रेनिंग वगैरह देंगे, क्योंकि आपको पता ही है चाइना कई सारे जो साइबर अटैक्स वगैरह हैं उसमें भी उस, उसका इल्ज़ाम आया है भारत के अंदर, उसने कराया होगा जो भी है। तो साइबर सिक्योरिटी से बचना बहुत ज़रूरी है क्योंकि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ये सारी चीज़ें हैं। तो एक तो यूएस से हम प्रीडेटर ड्रोन वगैरह ले सकते हैं, तो इसमें ज़्यादा निवेश किया जाए, ये मेन आप कह सकते हो। कंक्लूजन में दोस्तों हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि ये काफ़ी एविडेंट है कि जो चेंजिंग सिनेरियोज, जो सिनेरियोज चेंज होते जा रहे हैं लगातार, उसकी वजह से काफी कुछ थ्रेट में आ गया है। तो पहले से हमें प्रिपेयर करना होगा। जो फ्यूचर है वो लॉन्ग रेंज रडार पर निर्भर करेगा। अब सिर्फ फाइटर जेट्स और इस पर निर्भर नहीं करेगा। जो रडार सिस्टम वगैरह कैसा स्ट्रांग है आपका, है कि नहीं है, आप कैसे अपने एयर डिफेंस को कर सकते हो। और यहाँ पर भारत को सोचना होगा चाइना के पर्सपेक्टिव से। अब सिर्फ पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से छोड़कर जो प्रिंसिपल एडवर्सरी है वो चाइना की तरफ से देखना होगा, और जब हम चाइना के पर्सपेक्टिव से सोचेंगे तब जाकर यहाँ पर हम अपने आप को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग जो भी चाइनीज S-400 डिप्लॉय किया है उसका रिस्पॉन्स कैसे हो सकता है, भारत क्या कर सकता है, इसके बारे में आई होप कि आपको जानने को मिला होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं, which is the first short range surface to air missile. ध्यान से पढ़िएगा, पहला short range surface to air missile कौन सा है भारत के अंदर, आप बता सकते हो। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, अलग अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना चाहिए, study I Q dot com पर भी विजिट कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.